class 6 की एनसीईआरटी इतिहास के लेके हम आए हैं। इसमें पहला चैप्टर है क्या, कब, कहाँ और कैसे। ठीक है। रशीदा का सवाल। रशीदा बैठी अखबार पढ़ रही थी। अचानक उसकी निगाह एक सुर्खी पर पड़ी, सौ साल पहले। वह सोचने लगी कि यह कोई कैसे जान सकता है इतने वर्षों पहले क्या हुआ था। दिमाग में सोचा, फिर कैसे पता लगाएं। यह जानने के लिए कल क्या हुआ था तुम रेडियो सुन सकते हो, टेलीविज़न देख सकते हो या फिर अखबार पढ़ सकते हो। साथ ही यह जानने के लिए कि पिछले साल क्या हुआ था तुम किसी ऐसे व्यक्ति से बात कर सकते हो जिसे उस समय की स्मृति हो। लेकिन बहुत पहले क्या हुआ था यह कैसे जाना जा सकता है। अतीत के बारे में अतीत के बारे में हम क्या जान सकते हैं। अतीत के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, जैसे लोग क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, किस तरह के घरों में रहते थे। हम आखेटकों यानी शिकारियों, पशुपालकों, पशुओं को पालने वाले, कृषकों, किसानों से, शासकों, राजा महाराजाओं की, व्यापारियों, व्यापार करने वालों से, पुरोहितों, पंडितों से, शिल्पकारों, मूर्तियाँ बनाने वालों से, कलाकारों, संगीतकारों या फिर वैज्ञानिकों के जीवन के बारे में जानकारियाँ हासिल कर सकते हैं। यही नहीं, हम यह भी पता कर सकते हैं उस समय बच्चे कौन से खेल खेलते थे, कौन सी कहानियाँ सुना करते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन से गीत गाते थे। लोग कहाँ रहते थे? लोग कहाँ रहते थे? मानचित्र पृष्ठ दो में मानचित्र भी आगे आएगा। नर्मदा नदी का पता लगाओ। कई लाख वर्ष पहले से लोग इस नदी के तट पर रह रहे हैं। यहाँ रहने वाले आरंभिक लोगों में से कुछ कुशल संग्राहक थे जो आसपास के जंगलों को विशाल संपदा से परिचित थे। अपने भोजन के लिए वे जड़ों, फलों तथा जंगल के अन्य उत्पादों का यहाँ से संग्रह किया करते थे। वे जानवरों का आखेट शिकार भी करते थे शिकार भी करते थे। अब तुम उत्तर पश्चिम की सुलेमान और किरथर पहाड़ियों का पता लगाओ। इस क्षेत्र में कुछ ऐसे स्थान हैं जहाँ लगभग आठ हज़ार वर्ष पूर्व स्त्री पुरुषों के सबसे पहले गेहूं और जौ जैसी फसलों का उपजाना शुरू किया। तो मानव ने सबसे पहले कौन सी फसलों को उपजाया? गेहूं और जौ। ये सबसे प्राचीन फसलें मानी जाती हैं। उन्होंने भेड़, बकरी, गाय, बैल जैसे पशुओं को पालतू बनाना शुरू किया। ये लोग गांवों में रहते थे। उत्तर पूर्व में गारो और मध्य भारत में विंध्य पहाड़ियों का पता लगाओ। ये कुछ अन्य ऐसे क्षेत्र थे जहाँ कृषि का विकास हुआ, जहाँ सबसे पहले चावल उपजाया गया। वह स्थान विंध्य के उत्तर में स्थित है। चलिए देखते हैं, ये नक्शा दिखाया गया है भारत का। इसमें आप गारो की पहाड़ियाँ और विंध्य की पहाड़ियाँ खोजिए। दिख रहा होगा आप लोगों को, सर ट्राई करिए, मैं भी देख रहा हूँ। थोड़ा इसको जूम कर देंगे तो देखिए आप, ये हो गई गारो की पहाड़ियाँ। ये देखिए, ये गारो की पहाड़ियाँ हैं और यहाँ देखिए ये विंध्य की पहाड़ियाँ हैं। ठीक, इन्हीं के बीच में, इन्हीं दो के बीच में सबसे पहले चावल उपजाए, यानी क्या था, यूपी और बिहार। यूपी बिहार में सबसे पहले चावल उपजाया गया। ठीक है, ये हो गया। फिर इसमें कहा गया है कि आप नर्मदा नदी ढूंढिए, ढूंढिए भाई नर्मदा नदी। देखिए ये है नर्मदा नदी। ठीक है, ये नर्मदा नदी है। ये नर्मदा नदी भारत के बिल्कुल मध्य भाग में है, मध्य भाग में स्थित थी। कहाँ थी? मध्य भाग में, भारत के, भारत के मध्य भाग में स्थित थी। ये एमपी मध्य प्रदेश में मुख्यतः थी, जो अमरकंटक से निकलती थी। नई पहाड़ियों के पास स्थान है मध्य प्रदेश में अमरकंटक, अमरकंटक से निकली थी। ठीक है, ये अमरकंटक से निकलती थी और मुख्यतः मध्य प्रदेश और गुजरात की मुख्य नदी है। ठीक है, तो इस पर नर्मदा नदी भी हो गई, विंध्य की पहाड़ियाँ हो गई और गारो की पहाड़ियाँ। विंध्य की पहाड़ियाँ और गारो की पहाड़ियों के बीच में क्या स्थित है? सबसे पहले चावल उपजाया गया। ठीक है, ये चावल उपजाऊ क्षेत्र है। ठीक, फिर मानचित्र पर सिंधु तथा इसकी सहायक नदियों का पता लगाने का प्रयास करो। सहायक नदियाँ उन्हें कहते हैं जो एक बड़ी नदी में मिल जाती हैं। लगभग 4700 वर्ष पूर्व इन्हीं नदियों के किनारे कुछ आरंभिक नगर फले फूले। गंगा व इनकी सहायक नदियों के किनारे तथा समुद्र तटवर्ती इलाकों में नगरों का विकास लगभग 2500 वर्ष पूर्व हुआ। सबसे बड़े नगरों का विकास कब हुआ? 2500 वर्ष पूर्व। तो नगरों का विकास कब हुआ? 2500 वर्ष पूर्व में नगरों का विकास हुआ। कहाँ हुआ? गंगा के किनारे 2500 वर्ष पूर्व नगरों का विकास हुआ। फिर गंगा तथा इसकी सहायक नदियाँ, नदी सोन का पता लगाओ। गंगा के दक्षिण में इन नदियों के आसपास का क्षेत्र प्राचीन काल में मगध, वर्तमान बिहार, वर्तमान बिहार जो उसमें बिहार है उसको ही मगध कहा करते थे, नाम से जाना जाता था। इसके शासक बहुत शक्तिशाली थे और उन्होंने विशाल राज्य स्थापित किया था। देश के अन्य हिस्सों में भी ऐसे राज्यों की स्थापना की गई थी। लोगों ने सदैव उपमहाद्वीप के एक हिस्से से दूसरे हिस्से तक यात्रा की। कभी-कभी हिमालय जैसे ऊंचे पर्वतों, पहाड़ियों, रेगिस्तान, नदियों तथा समुद्रों के कारण यात्रा जोखिम भरी रहती थी। फिर भी वे यात्रा उनके लिए असंभव नहीं थी। नो यात्रा हो जाती थी, लोग डरते नहीं थे, चुप थे। अतः कभी लोग काम की तलाश में तो कभी प्राकृतिक आपदाओं के कारण एक स्थान से दूसरे स्थान तक, दूसरे स्थान तक जाया करते थे। कभी-कभी सेनाएं दूसरे क्षेत्रों पर विजय हासिल करने के लिए, हासिल करने के लिए जाती थी। इसके अतिरिक्त व्यापारी कभी काफिले में तो कभी जहाज़ों में अपने साथ मूल्यवान वस्तुएं लेकर एक स्थान से दूसरे स्थान जाते रहते थे। धार्मिक गुरु लोगों को शिक्षा और सलाह देते हुए एक गांव से दूसरे गांव तक तथा एक कस्बे से दूसरे कस्बे तक जाया करते थे। कुछ लोग नए और रोचक स्थानों को खोजने की चाह में उत्सुकतावश भी यात्रा किया करते थे। इन सभी यात्राओं से लोगों का को एक दूसरे के विचारों को जानने का अवसर मिलता था।
आज लोग यात्राएं क्यों करते हैं? एक बार फिर से मानचित्र को देखो। पहाड़ियों, पर्वत और समुद्र इस उपमहाद्वीप की प्राकृतिक सीमा का निर्धारण निर्माण करते हैं। हालांकि लोगों के लिए इन सीमाओं को पार करना आसान नहीं था। जिन्होंने ऐसा चाहा वे ऐसा कर सके, असंभव भी नहीं था, लोग कर जाते थे। लोग दूर दराज क्षेत्रों में जाते भी थे। वे पर्वतों की ऊंचाई को छू सके तथा गहरे समुद्रों को पार कर सके। उपमहाद्वीप के बाहर से भी कुछ लोग यहाँ आए और यहीं बस गए। लोगों की इस आवागमन ने हमारी सांस्कृतिक परंपराओं को समृद्ध समृद्ध किया। कई सौ वर्षों से लोग पत्थरों को तराशने, संगीत रचने, एक दूसरे के विचारों को अपनाते रहे हैं। ठीक है। फिर यह देश के नाम। अपने देश के लिए हम प्राय इंडिया तथा भारत जैसे नामों का प्रयोग करते हैं। इंडिया शब्द इंडस से निकला है। इंडिया शब्द इंडस से निकला है, जिसे संस्कृत में सिंधु कहा जाता है। अपने एटलस में ईरान और यूनान का पता लगाओ। लगभग ढाई हजार वर्ष पूर्व उत्तर पश्चिम की ओर से आने वाले ईरानियों और यूनानियों ने सिंधु को हिंडोस अथवा इंदौस और इस नदी के पूर्व में स्थित भूमि प्रदेश को इंडिया कहा। भारत नाम का प्रयोग उत्तर पश्चिम में रहने वाले लोगों के एक समूह के लिए किया जाता था। इस समूह का उल्लेख संस्कृत की आरंभिक लगभग पैंतीस सौ वर्ष पुरानी कृति ऋग्वेद में भी मिलता है। बाद में इसका प्रयोग देश के लिए किया जाने लगा। जैसे कि हम देखते हैं पूर्व में, शुरुआत में जो भारत शब्द का था वो देश के लिए, राष्ट्र के लिए प्रयोग नहीं था, वो केवल लोगों के समूह के लिए था, जो हमें उदाहरण का ऋग्वेद में मिलता है। फिर अब नीचे देखिए, अतीत के बारे में कैसे जानें। अतीत की जानकारी हम कई तरह से प्राप्त कर सकते हैं। इनमें से एक तरीका अतीत में लिखी गई पुस्तकों को ढूंढना और पढ़ना है। ये पुस्तकें हाथ से लिखी होने के कारण pandulipi कही जाती हैं।
अंग्रेजी में पांडुलिपि के लिए प्रयुक्त होने वाला मैन्युस्क्रिप्ट शब्द लैटिन शब्द मेनू, जिसका अर्थ हाथ है, से निकला है। ये पांडुलिपियाँ प्रायः ताड़पत्रों अथवा हिमालय क्षेत्र में उगने वाले मुर्ज नामक पेड़ की छाल से विशेष तरीके से तैयार भोजपत्र पर लिखी मिलती हैं। ये नीचे एक ताम्रपत्र दिया गया है जिस पर पांडुलिपि लिखी है। पांडुलिपि वह लिपि है जो हाथ से लिखी जाती है, जो हाथ से लिखी जाती थी वो पांडुलिपि है। इसे देखिए, ये देखिए, ताड़पत्रों से बनी पांडुलिपि का एक पृष्ठ। यह पांडुलिपि लगभग एक हजार वर्ष पहले लिखी गई थी। किताब बनाने के लिए ताड़ के पत्तों को काट कर अलग अलग हिस्सों को एक साथ बांध दिया जाता था। मुर्ज पेड़ की छाल से बनी ऐसे ही एक पांडुलिपि को तुम यहाँ देख सकते हो। प्राचीन पांडुलिपि को नीचे चित्र बना हुआ है, आप देख सकते हैं। ठीक है, इतने वर्षों में इनमें से कई पांडुलिपियों को कीड़ों ने खा लिया तथा कुछ नष्ट कर दी गई। फिर भी ऐसी कई पांडुलिपियाँ आज भी उपलब्ध हैं। प्रायः ये पांडुलिपियाँ मंदिरों और विहारों में प्राप्त होती हैं। इन पुस्तकों में धार्मिक मान्यताओं व व्यवहारों, राजाओं के जीवन, औषधियों तथा विज्ञान आदि सभी प्रकार के विषयों की चर्चा मिलती है। इसके अतिरिक्त हमारे यहाँ महाकाव्य, कविताएं तथा नाटक भी हैं। इनमें से कई संस्कृत में लिखे हुए मिलते हैं, जबकि अन्य प्राकृत तथा और तमिल में हैं। प्राकृत भाषा का प्रयोग आम लोग करते थे। हम अभिलेखों का भी अध्ययन कर सकते हैं। ऐसे लेख पत्थर अथवा धातु जैसी अपेक्षाकृत कठोर सतहों पर उत्कीर्ण किए गए मिलते हैं। कभी कभी शासक अथवा अन्य लोग अपने आदेशों को इस प्रकार उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें, पढ़ सकें तथा उनका पालन कर सकें। कुछ अन्य प्रकार के अभिलेख भी मिलते हैं जिसमें राजाओं तथा रानियों सहित अन्य स्त्री पुरुषों ने भी अपने कार्यों के विवरण उत्कीर्ण करवाए हैं। उदाहरण के लिए प्राय शासक लड़ाइयों में अर्जित विजयों का लेखा जोखा रखा करते थे।
क्या तुम क्या तुम बता सकती हो कि कठोर सतह पर लेख लिखवाने के क्या लाभ थे? ऐसा करवाने में क्या क्या कठिनाइयाँ आती थीं? इसके अतिरिक्त अन्य कई वस्तुएँ अतीत में बनी और प्रयोग में लाई जाती थीं। ऐसी वस्तुओं का अध्ययन करते समय वाला व्यक्ति पुरातत्वविद कहलाता है। जो जो पुरानी चीज़ों को खोज करते हैं या उनकी जानकारी एकत्रित करते हैं, उन्हें पुरातत्वविद कहा जाता है। पुरातत्वविद पत्थर और ईंट से बनी इमारतों के अवशेषों, चित्रों तथा मूर्तियों का अध्ययन करते हैं। वे औजारों, हथियारों, बर्तनों, आभूषणों बगल बगल में चित्र दिया गया है, इसको आप देखिए। ठीक, लगभग 2250 वर्ष पुराना यह अभिलेख वर्तमान अफगानिस्तान के कंधार से प्राप्त हुआ है। यह अभिलेख अशोक नामक शासक के आदेश पर उत्कीर्ण करवाया गया था। इस शासक के विषय में तुम अध्याय आठ में पढ़ोगे। अब हम कुछ लिखते हैं तथा इस किसी लिपि का प्रयोग करते हैं। लिपियाँ अक्षरों अथवा संकेतों से बनी होती हैं। जब हम कुछ बोलते अथवा पढ़ते हैं तब हम एक भाषा का प्रयोग करते हैं। यह अभिलेख इस क्षेत्र में प्रयुक्त होने वाली यूनानी तथा अरामेडिक नामक दो भिन्न लिपियों द्वारा भाषाओं में है। तथा खुदाई भी करते हैं। इनमें से कुछ वस्तुएँ पत्थर, पक्की मिट्टी तथा कुछ धातु की बनी हो सकती हैं। ऐसे तत्व कठोर तथा जल्दी नष्ट न होने वाले होते हैं। पुरातत्वविद जानवरों, चिड़ियों तथा मछलियों की हड्डियाँ भी ढूंढते हैं। इससे उन्हें यह जानने में भी मदद मिलती है कि अतीत में लोग क्या खाते थे। वनस्पतियों के अवशेष बहुत मुश्किल से बच पाते हैं। यदि अन्न के दाने अथवा लकड़ी के टुकड़े जल जाते हैं तो वे जले हुए रूप में बचे रहते हैं। क्या पुरातत्वविदों को बहुधा कपड़ों के अवशेष मिलते होंगे मिलते होंगे? पांडुलिपियों, अभिलेखों तथा पुरातत्व से ज्ञात जानकारियों के लिए इतिहासकार प्रायः स्रोत शब्द का प्रयोग करते हैं। इतिहासकार उन्हें कहते हैं जो अतीत का अध्ययन करते हैं। स्रोत से प्राप्त होते ही अतीत के बारे में।
पढ़ना बहुत रोचक हो जाता है, क्योंकि इन स्रोतों की सहायता से हम धीरे धीरे अतीत का पुनर्निर्माण करते जाते हैं। अतः इतिहासकार तथा पुरातत्वविद उन जासूसों की तरह हैं जो इन सभी स्रोतों का प्रयोग सुराग के रूप में कर अतीत को जानने का प्रयास करते हैं। अतीत एक या अनेक। क्या तुमने इस पुस्तक के शीर्षक हमारे अतीत पर ध्यान दिया? यहाँ अतीत शब्द का प्रयोग बहुवचन के रूप में किया गया है। ऐसा इस तथ्य की ओर ध्यान दिलाने के लिए किया गया है। एक प्राचीन नगर से प्राप्त पात्र, इस तरह के पात्रों का प्रयोग सैतालीस सौ वर्ष पूर्व होता था। दाएँ, एक पुराना चांदी का सिक्का, इस तरह का सिक्का का प्रयोग लगभग पच्चीस सौ वर्ष पूर्व होता था होता था। हमारे यहाँ आज प्रयोग में आने वाले सिक्कों में यह कैसे भिन्न होता है? देखिए सिक्का देखिए, ये चांदी का सिक्का है और ये इसका अलग अलग समूह के लोगों के लिए इस अतीत के अलग अलग मायने थे। उदाहरण के लिए पशुपालकों अथवा कृषकों, पशुपालकों अथवा कृषकों को जीवन राजाओं तथा रानियों के जीवन से तथा व्यापारियों का जीवन शिल्पकारों के जीवन से बहुत भिन्न था, जैसा कि हम आज भी देखते हैं। उस समय भी देश के अलग अलग हिस्सों में लोग अलग अलग व्यवहारों, रीति रिवाजों का पालन करते थे। उदाहरण के लिए आज अंडमान द्वीप के अधिकांश लोग अपना भोजन मछलियों पकड़कर, शिकार करके तथा फल फूल के संग्रह द्वारा प्राप्त करते हैं। इसके विपरीत शहरों में रहने वाले लोग खाद्य आपूर्ति के लिए अन्य व्यक्तियों पर निर्भर करते हैं। इस तरह के भेद अतीत में विद्यमान थे। जो भेद आज विद्यमान है वो प्राचीन काल में या अतीत में विद्यमान थे कि राजा महाराजाओं को संपन्न थे तो उसके यहाँ आपूर्ति ऑटोमेटिक होती थी, वो भोग विलास करते थे। जो कुछ जनरल लोग थे उनको अपने लिए संघर्ष करना पड़ता था। इससे हमारी संस्कृति आज भी भिन्न है। ठीक है, यूपी में अलग है, महाराष्ट्र में अलग है, तो तमिल तमिल तमिलनाडु में अलग है, दक्षिण में अलग है, पूर्व में अलग है। ठीक है, उस तरह प्राचीन काल में थी। इसके अतिरिक्त एक अन्य तरह का भेद है, उसमें शासक अपनी विजयों का लेखा जोखा कर रखते थे। यही कारण है यही कारण है हम उन शासकों तथा उनके द्वारा लड़ी जाने वाली लड़ाइयों के बारे में काफ़ी कुछ जानते थे।
गिनते थे, जबकि शिकारी, मछुआरों, संग्राहक, कृषक अथवा पशुपालक जैसे आम आदमी प्रायः अपने कार्यों का लेखा जोखा नहीं रखते थे। पुरातत्व की सहायता से हमें उनके जीवन को जानने में मदद मिलती है। हालाँकि अभी भी इनके बारे में बहुत कुछ जानना शेष है। फिर तिथियों का मतलब, अगर कोई तुमसे तिथि के बारे में पूछे तो तुम शायद उस दिन की तारीख, माह, वर्ष जैसे कि 2000 या किसी तरह कोई और वर्ष बताओगे। वर्ष की यह गणना ईसाई धर्म प्रवर्तक ईसा मसीह के जन्म की तिथि से की जाती है। अतः 2000 वर्ष कहने का तात्पर्य ईसा मसीह के जन्म के दो वर्ष के बाद से है। ईसा मसीह के जन्म के पूर्व की सभी तिथियाँ ईसा पूर्व से पहले यानी ईसा से पहले के रूप में जानी जाती हैं। जो ई हिंदी में ई और पू लिखा होता है, इसका मतलब होता है ईसा पूर्व, ईसा के जन्म से पहले। इस पुस्तक में हम 2000 को अपना आरंभिक बिंदु मानते हुए वर्तमान में पूर्व की तिथियों का उल्लेख करेंगे। अंग्रेजी में बीसी, हिंदी में ई और पू का तात्पर्य बिफोर क्राइस्ट या ईसा पूर्व होता है। कभी-कभी तुम तिथियों से पहले तिथियों से पहले एडी तिथियों से पहले एडी हिंदी में ई लिखा कर हिंदी में ई लिखो यह एनो डोमिनो नामक दो लैटिन शब्दों से बना है। इसका तात्पर्य होता है ईसा मसीह के जन्म के वर्ष से है। कभी-कभी एडी की जगह सीई तथा बीसी की जगह BCE का प्रयोग होता है। सीई अक्षरों का प्रयोग कॉमन एरा तथा BCE का प्रयोग बिफोर कॉमन एरा के लिए होता है। हम इन शब्दों का प्रयोग इसलिए करते हैं क्योंकि विश्व के अधिकांश देशों में अब इस कैलेंडर का प्रयोग सामान्य हो गया है। भारत में तिथियों की इस रूप का प्रयोग लगभग 200 वर्ष पूर्व प्रारंभ हुआ था। कभी-कभी अंग्रेजी के बीपी अक्षरों का प्रयोग होता है, जिसका तात्पर्य बिफोर प्रेजेंट वर्तमान से पहले है। अन्य यंत्र, जैसा कि हमने पहले पढ़ा, अभिलेख कठोर सतहों पर उत्कीर्ण करवाए जाते हैं। इनमें से कई अभिलेख कई सौ वर्ष पूर्व लिखे गए थे। सभी अभिलेखों में लिपियों और भाषाओं का प्रयोग हुआ है। समय के साथ साथ अभिलेखों में प्रयुक्त भाषाओं तथा लिपियों में बहुत बदलाव आ चुका है। विद्वान यह कैसे जान पाते हैं क्या लिखा हुआ था?
इसका पता अज्ञात लिपि का अर्थ निकालने की एक प्रक्रिया द्वारा लगाया जा सकता है। इस प्रकार से अज्ञात लिपि को जानने की एक प्रसिद्ध कहानी उत्तरी अफ्रीकी देश मिस्र में मिलती है। लगभग पाँच हज़ार वर्ष पूर्व यहाँ राजा रानी रहते थे। ये दो चित्र लिखे हुए हैं, नीचे लिपि का अर्थ लिखा हुआ है, कैपिटल लेटर में लिखा हुआ है, ठीक है। कहानी क्या थी? मिस्र में उत्तरी तट पर एक रोसेट्टा नाम का कस्बा है। यहाँ से एक ऐसा उत्कीर्णित पत्थर मिला है जिस पर एक ही लेख तीन भिन्न भिन्न भाषाओं और लिपियों, एक यूनानी, मिस्र लिपि, दो प्रकारों में है तथा कुछ विद्वान यूनानी भाषा पढ़ सकते थे। उन्होंने बताया यहाँ राजाओं और रानियों के नाम एक छोटे से फ्रेम में दिखाए गए हैं। इसे कारतूस कहा जाता है। इसके बाद विद्वानों ने यूनानी तथा मिस्र संकेतों को अगल बगल रखते हुए मिस्र अक्षरों को समानार्थक ध्वनियों की पहचान की। जैसा कि तुम देख सकते हो, यहाँ एल अक्षर के लिए शेर तथा ए अक्षर के लिए चिड़िया के चित्र बने हैं। एक बार जब उन्होंने यह जान लिया कि विभिन्न अक्षर किसके लिए प्रयुक्त हुए हैं तो वे आसानी से अन्य अभिलेखों को भी पढ़ सके। ठीक, धन्यवाद।